हेलो, देखिए आपका IT act में आपका चैप्टर टेन तक बताया गया था। IT act में जो हमें अब शुरू करना है वह चैप्टर इलेवन है और इधर से आपका ज़्यादा क्वेश्चन बनता है, यानी कि अध्याय ग्यारह में साइबर क्राइम दिए गए हैं, अर्थात साइबर अपराध दिए गए हैं और उन अपराधों के लिए दंड का प्रावधान किया गया है। आपका अध्याय ग्यारह आपका काफ़ी महत्वपूर्ण अध्याय है। आइए एक एक करके इसको देखा जाए। और इधर से आपका दस बारह जो सेक्शन है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कंपटीशन के लिए। आइए देखा जाए सेक्शन सिक्सटी फाइव, कंप्यूटर साधन दस्तावेजों से छेड़छाड़। जो कोई कंप्यूटर, कंप्यूटर कार्यक्रम, कंप्यूटर प्रणाली या कंप्यूटर नेटवर्क के लिए उपयोग किए जाने वाली किसी कंप्यूटर साधन कोड को जब कंप्यूटर साधन कोड का रखा जाना या अनुरक्षित किया जाना तत्समय प्रवृत्त विधि द्वारा अपेक्षित हो से जानकर या साशय छिपाता है, नष्ट करता है या परिवर्तित करता है अथवा साशय या जानबूझकर किसी अन्य से छिपवाता है, नष्ट करता है या परिवर्तित करता है तो वह दंड का भागी होगा। यानी कि आपका साधन कंप्यूटर कोड को या कंप्यूटर साधन कोड को या साधन कोड को सुरक्षित रखा गया है और आप उसको छुपाते हैं या नष्ट करते हैं या कोड ही चेंज कर देते हैं या दूस अपने नहीं करते लेकिन दूसरे से ये करवा देते हैं तो आप दंड के भागी होंगे। सजा याद रखना है जो तीन वर्ष तक का हो सकेगा या जुर्माना जो दो लाख रुपया या दोनों।
ये आपका कंप्यूटर साधन दस्तावेज से छेड़छाड़ के, के लिए प्रावधान कहाँ है? तो आपका जवाब रहेगा सिक्सटी फाइव में। आपका कितना दंड हो सकता है? तीन वर्ष तक का कारावास या दो लाख। आइए सर बैठिए, बैठिए, थोड़ा देर में खाली होते हैं, पंद्रह बीस मिनट बैठिए, तब तक साइबर क्राइम पढ़ लीजिए आप भी। देखिए, अगर कंप्यूटर कोड को नष्ट करता है इत्यादि करता है तो इसके लिए जो IT act में सज़ा का प्रावधान है आपका सिक्सटी फाइव में है, और वह जो सज़ा मिलेगी उसे आपका तीन वर्ष तक का कारावास या दो लाख रुपए तक का जुर्माना या दोनों। इसके बाद आपका सिक्सटी सिक्स सेक्शन आता है, कंप्यूटर से संबंधित अपराध। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए क्या कहता है, यदि कोई व्यक्ति सेक्शन 43 में निर्दिष्ट कोई कार्य बेईमानी या कपट पूर्वक करता है, यानी कि कंप्यूटर साधन को क्षति पहुंचाता है, तो आपका पूछ सकता है कि 43 की पूरक धारा कौन है, तो 43 की पूरक धारा 66 है। छाछठ ये पूछ सकता है। 43 में आपका केवल प्रतिकर वसूला जाता था, लेकिन यहाँ अगर वही कार्य वह फ्रॉड पूर्वक करता है या डिसऑनेस्टली करता है तो वह अपराध होगा और उसके लिए वह दंड का भागी होगा। तो देखिए आपका बताया क्या किया गया है, कंप्यूटर से संबंधित अपराध। यदि कोई व्यक्ति सेक्शन 43 में निर्दिष्ट कोई कार्य बेईमानी या कपटपूर्वक करता है, बेईमानी शब्द आपका आईपीसी से गवर्न होगा और बेईमानी की परिभाषा आईपीसी के सेक्शन 24 में दी गई है, और कपट आपका जो शब्द है ये भी आईपीसी से गवर्न होगा और कपट पूर्वक की परिभाषा आईपीसी के सेक्शन 25 में दी गई है। तो वह कारावास से जिसकी अवधि तीन वर्ष तक की हो सकेगी या जुर्माने से जो पाँच लाख रुपए तक का हो सकेगा या दोनों से दंडनीय होगा।
यानी कि इसमें भी अधिकतम सज़ा तीन साल है और अधिकतम जुर्माना पाँच लाख या दोनों। आपका अगला देखिए, स्पष्टीकरण स्पष्ट बताता है कि बेईमानी का मतलब क्या हुआ, तो अभी बताया गया कि बेईमानी का मतलब वही होगा जो आईपीसी के किस सेक्शन में दिया गया है, आपका 24 में। और कपटपूर्वक का मतलब क्या होगा, जो आईपीसी के सेक्शन 25। आइए सिक्सटी ए आइए, सिक्सटी ए काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये भी क्वेश्चन आपका बन सकता है। छाछठ ए, संसूचना सेवा आदि द्वारा आक्रामक संदेश भेजने के लिए दंड। संसूचना सेवा आदि द्वारा आक्रामक संदेश भेजने के लिए दंड। देखिए आपका जो सिक्सटी सिक्स ए है, यहाँ से आपका क्वेश्चन बन सकता है। सीबीआई एपीओ में भी और एमपी एडीपीओ में भी इसके बारे में आपका कुछ लिख लेना चाहिए। और इसको आपका समझने के लिए आपका सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन को देखना पड़ता है। भारत के संविधान के अनुच्छेद नाइनटीन वन ए में सब भारत के प्रत्येक सिटीजन को स्पीच एंड एक्सप्रेसर एक्सप्रेशन का फ्रीडम दिया गया है, यानी कि प्रत्येक नागरिक को भारत के वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दी गई है। अब ये समस्या थी कि जो 66 ए में ये इस स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगाया गया है और अगर आप माने इस स्वतंत्रता का प्रयोग करते हैं तो आप दंड के भागी होते हैं। तो ऐसी दशा में भाई मामला महाराष्ट्र से उठा और बाल ठाकरे के खिलाफ किसी ने पोस्ट कर दिया, उसे गिरफ्तार करके जेल भेजा गया इस सेक्शन के तहत। तो एक एलएलबी की छात्रा श्रेया सिंघल ने अनुच्छेद 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल दाखिल की और कहा कि ये जो सेक्शन है ये तो हमारे स्पीच एंड एक्सप्रेशन की स्वतंत्रता पर मैंने प्रतिबंध लगाता है, अतः इस सेक्शन को आप वाइड घोषित करिए, अवैध घोषित करिए।
सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में सुनवाई की और सुनवाई करके इस सेक्शन को अवैध घोषित कर दिया है। लेकिन यह देखने में आया कि अवैध होने के बावजूद भी राज्य इस सेक्शन के तहत एफआईआर दर्ज करके लोगों को गिरफ्तार कर रहे हैं। अतः ऐसी दशा में सुप्रीम कोर्ट फिर पीआईएल दायर हुआ और सब राज्यों के मुख्य सचिव इत्यादि को नोटिस जारी किया है कि जब हम इलीगल या अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर चुके हैं तो इस धारा का यूज क्यों पूछा है सबसे। तो ये धारा आपका अवैध है और केस याद रखिए श्रेया सिंघल वर्सेज भारत संघ एआईआर 2015 सुप्रीम कोर्ट आ सकता है। आपका किस आधार पर, तो आर्टिकल 19 वन ए के वायलेशन के आधार पर। अब देखिए इसमें है क्या आपका क्या प्राव क्या प्रावधान दिया गया है। 66 ए संसूचना सेवा आदि द्वारा आक्रामक संदेश भेजने के लिए दंड। कोई व्यक्ति जो किसी कंप्यूटर संसाधन या किसी संसूचना के माध्यम से किसी सूचना को जो अत्यधिक आक्रामक या धमकाने वाली प्रकृति की है, यानी कि आक्रामक है या धमकाने वाली प्रकृति की है, किसी सूचना को जिसका वह मिथ्या होना जानता है, किंतु क्षोभ, असुविधा, खतरा, रुकावट, अपमान, क्षति या आपराधिक अभित्रास, शत्रुता, घृणा, वैमनस्य फैलाने के प्रयोजन के लिए लगातार ऐसे कंप्यूटर संसाधन या किसी संसूचना युक्ति का उपयोग करके किसी इलेक्ट्रॉनिक डाक या इलेक्ट्रॉनिक डाक संदेश को ऐसे संदेशों के उद्गम के बारे में संबोधित या पाने वाले को क्षोभ हो, असुविधा कारित हो, वह प्रवंचित हो जाए, माने धोखा हो जाए या भ्रमित कर दिया जाए, भेजता है तो वह दंड का भागी होगा, जिसमें दंड था तीन वर्ष तक का कारावास और जुर्माना। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये माना कि नागरिकों के बोलने की आज़ादी पर यह सेक्शन प्रतिबंध लगाता है, अतः इस सेक्शन को यानी कि IT act का सेक्शन 66 ए को सुप्रीम कोर्ट ने अवैध घोषित कर दिया। आइए सिक्सटी सिक्स बी देखा जाए, यहाँ से भी आपका काफ़ी महत्वपूर्ण है। छाछठ बी, चुराए गए कंप्यूटर संसाधन या संचार युक्ति को बेईमानी से प्राप्त करने के लिए दंड। जो कोई ऐसे किसी चुराए गए कंप्यूटर संसाधन या संचार युक्ति को जिसके बारे में वह जानता है या विश्वास करने का कारण है कि वह चुराया गया कंप्यूटर संसाधन या युक्ति है, बेईमानी से प्राप्त करेगा तो वह दंड का भागी होगा। तीन वर्ष तक का कारावास या एक लाख तक जुर्माना या दोनों। यानी कि अंडरलाइन अंडरलाइन कर लीजिएगा। चुराए गए कंप्यूटर संसाधन या संचार युक्ति को बेईमानी से पाना। सिक्सटी सिक्स बी भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके बाद सिक्सटी सिक्स सी भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। पहचान की चोरी के लिए दंड। देखिए, जो कोई कपटपूर्वक या बेईमानी से किसी अन्य व्यक्ति के इलेक्ट्रॉनिक हस्ताक्षर, यानी कि आपका डिजिटल सिग्नेचर, पासवर्ड या किसी अन्य विशिष्ट अनन्य पहचान का प्रयोग करेगा तो वह दंड का भागी होगा और दंड आपका तीन वर्ष का कारावास या एक लाख जो रुपया जुर्माना या दोनों। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि जो पासवर्ड होता है या जो डिजिटल साइन होती है, अगर उसको कोई थेफ्ट करता है, चोरी करता है तो IT act का सेक्शन यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट का सेक्शन सिक्सटी सिक्स सी के तहत दंड का भागी होगा। दंड की मात्रा याद रखनी है, तीन वर्ष का कारावास अधिकतम या एक लाख रुपया जुर्माना। हाँ और हाँ दोनों और एक और जुर्माना, बस जुर्माने की रकम नहीं, हाँ और जुर्माना जो एक लाख रुपए तक हो सकेगा, यानी कि अधिकतम एक लाख। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, पासवर्ड चुराना किसी का। आइए आपका सिक्सटी सिक्स डी कंप्यूटर संसाधन का प्रयोग करके प्रतिरूपण द्वारा छल करने के लिए दंड। आजकल ये अपराध जो साइबर क्रिमिनल हैं ज़्यादा कर रहे हैं, किसी दूसरे का रूप धारण कर रहे हैं। इंस्टाग्राम हुआ, फेसबुक हुआ, व्हाट्सएप हुआ, तमाम ऐसी जगहों पर आप दूसरे का फोटो लगा, दूसरे का माने आपका आईडी हैक कर ली जा रही है या दूसरे का फोटो लगा दिया जा रहा है और ये बताया जा रहा है कि ये मैं ही वह व्यक्ति है जिसकी फोटो है, जबकि वह दूसरा व्यक्ति रहता है। ये अपराध इस समय ज़्यादा हो रहे हैं। तो छाछठ डी डी फेसबुक हैक हो गया, पैसे की मांग करने लगा इत्यादि, तो ज़्यादा लगाया जाता है। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है।
देखिए, जो कोई किसी संचार युक्ति या कंप्यूटर संसाधन के माध्यम से प्रतिरूपण द्वारा छल करेगा, यानी कि रंगा सियार बन जाएगा, तो वह दंड का भागी होगा। तीन वर्ष तक का कारावास और जुर्माना जो एक लाख रुपए तक हो सकेगा हमारे हिसाब से। और दंड की मात्रा इसमें क्या करनी चाहिए, थोड़ा बढ़ानी चाहिए, क्योंकि ये अपराध दिन दूना रात चौगुना बढ़ रहे हैं। और अधिकतम सजा कितना है, तीन साल। कम से कम सात आठ साल करिए ताकि अपराधी क्या हो, डरें। आइए सिक्सटी सिक्स ई भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, एकांतता के उल्लंघन के लिए दंड, यानी कि निजता या प्राइवेसी का वायलेशन किया जाता है, इसके लिए दंड का प्रावधान है। इस विषय को थोड़ा अलग से भी लिख लीजिएगा। अलग से ये लिखना है कि आपका सबसे पहले हमें जाना है संविधान में। संविधान का आर्टिकल 21 लिख लीजिए तो आर्टिकल 21 संविधान का अनुच्छेद 21 लिखिए, retire justice Puttaswamy, retire justice Puttaswamy versus Bharat संघ के वाद में, रिटायर जस्टिस पुट्टुस्वामी बनाम भारत संघ के वाद में उच्चतम न्यायालय की नौ जजों की पीठ ने, उच्चतम न्यायालय की नौ जजों की पीठ ने सर्वसम्मत से यह निर्णय दिया कि सर्वसम्मत सर्वसम्मत से यह निर्णय दिया कि राइट टू प्राइवेसी यानी कि निजता का अधिकार या एकांतता का अधिकार आर्टिकल 21 के तहत एक फंडामेंटल राइट है। आर्टिकल 21 के तहत एक फंडामेंटल राइट है। अगला लिखिए आईपीसी में, आईपीसी की धारा 509 के तहत, आईपीसी के सेक्शन 509 के तहत हमेशा पुलिस लगा देती है। जैसे किसी महिला के प्रति अपराध हुआ तो हमेशा ये धारा लगा ही दी जाती है। 509 के तहत किसी एक किसी स्त्री की एकांतता को भंग करना, किसी स्त्री की एकांतता को भंग करना दंडनीय अपराध है।
जिसमें अधिकतम सजा तीन साल है। ये भी ज़्यादा पूछा, अंडरलाइन कर लीजिएगा। अब आइए सोशल मीडिया से एकांतता को भंग किया जाए। अब आपका सोशल मीडिया से प्राइवेसी कैसे भंग की जा सकती है? तो किसी व्यक्ति को बार बार मिस कॉल मारिए, किसी व्यक्ति को बार बार आपका ट्रैक करके पीछा करिए, उसका मोबाइल ट्रैक करके आपका फिर हो गया, किसी व्यक्ति को बार बार आपका मैसेज करिए, न वो चाहता है वो मना कर रहा है तब भी, या बार बार फेसबुक पर या किसी भी माध्यम से आप कह सकते हैं कि मैं मैंने फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजिए, तो ये सब प्राइवेसी का क्या माना जाएगा? हनन। या किसी व्यक्ति के मैंने बार बार फ़ोन करिए, ये सब प्राइवेसी का हनन माना जाएगा और इसके लिए सज़ा का भी प्रावधान है। अब ये है कि IT act के तहत प्राइवेसी का हनन किसके द्वारा किया जाएगा? तो संचार साधनों द्वारा, चाहे कंप्यूटर द्वारा, चाहे मोबाइल द्वारा, चाहे जिसके भी द्वारा संचार साधन। मैंने ये नहीं कि जाकर पीछा कर रहा है, अगर सर शरीर पीछा करे तो ये स्टैकिंग का अपराध आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन डी में है। ये किससे पीछा किया जा रहा है? सोशल मीडिया के द्वारा। तो आइए देखा जाए, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये आपका एकांतता। देखिए भाई आपका एकांतता के उल्लंघन के लिए दंड। तो जो कोई आशय या जानबूझकर किसी व्यक्ति के गुप्तांग का चित्र उसकी सहमत के बिना उस व्यक्ति की एकांतता का उल्लंघन करने वाली परिस्थितियों के अधीन प्रग्रहण करेगा तो वह प्रकाशित या पारेषित करेगा, ऐसे कारावास से जो तीन वर्ष तक का हो सकेगा या दो लाख जुर्माने या जुर्माने से जो दो लाख से अधिक नहीं होगा या दोनों से दंडित किया जाएगा। यानी कि कुल मिलाकर आपका यहाँ जो प्राइवेसी दी गई है, और भी एक जगह मिलेगी प्राइवेसी, यहाँ जो प्राइवेसी दी गई है वह मुख्य रूप से ये दी गई है कि किसी भी स्त्री या पुरुष के जो गुप्तांग होते हैं उनका चित्र आप प्रकाशित कर रहे हैं और उसकी सहमत के बिना। तो ऐसा अपराध आपका इस समय जो किया गया है।
कह सकते हैं कि राज कुंद्रा द्वारा किया गया है। लड़कियों को हीरोइन बनाने के नाम पर, फ़िल्म में काम देने के नाम पर कहा जाता था कि आप अपना गुप्तांग दिखाइए, पर्सनल पार्ट दिखाइए, फिर आपका अश्लील वीडियो बनाई जाती थी और यहाँ नहीं बेचा जाता था, बेचा जाता था विदेश में ऐप बनवाकर ताकि कोई जान न पाए। तो आपका वही कहानी है कि लाख आप छुपाएँगे, एक दिन वह बात क्या हो जाएगी ओपन। और कितना छीछा लेदर हो रही है आप देख सकते हैं। यानी कि ज़्यादातर बड़े लोग आपका पर्दे के आगे अच्छे दिखते हैं, पर्दे के पीछे शराब कबाब और सब कुछ चलता है ज़्यादा। तो आपका कुल मिलाकर ये जो अभी एक और धारा आएगा, गुप्तता का उल्लंघन, ये केवल जो उल्लंघन गुप्त माने हो रहा है एकांतता का, ये केवल गुप्तांग का चित्र प्रकाशित किया जा रहा है। प्रकाशित या प्रवहण या पारेषित माने भेजना भी आ जाएगा। आइए देखा जाए आपका, हाँ वही आपका राज कुंद्रा लास्ट में है, सब आ जाएगा वही कोई इसमें। सिक्सटी सिक्स आपका एफ, ये भी आपका काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपका साइबर आतंकवाद के लिए दंड, ये जो सेक्शन है ये सेक्शन भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। साइबर क्राइम के लिए माने साइबर टेररिज्म, यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बन सकता है, इसमें कोई शक नहीं है। तो साइबर टेररिज्म किसे कहा जाएगा? तो साइबर टेररिज्म का मतलब ये हुआ कि ऐसा सोशल मीडिया पर पोस्ट डालिए जो भारत की एकता को प्रभावित करता है, भारत की अखंडता को प्रभावित करता है, भारत की सुरक्षा को प्रभावित करता है या भारत की संप्रभुता संप्रभुता को खतरे में डालने वाला है, या निम्नलिखित द्वारा आतंक फैलाने के आशय से किया गया है। तो किसके द्वारा आप आतंक फैलाने के आशय से ये सब कार्य कर रहे हैं? तो कंप्यूटर संसाधन तक पहुँच के लिए प्राधिकृत व्यक्ति को पहुँच से इनकार करके या इनकार करा के प्राधिकार के बिना या प्राधिकृत पहुँच से अधिक किसी कंप्यूटर संसाधन में प्रवेश या उस तक पहुँच करने का प्रयास करके।
या किसी कंप्यूटर संदूषक को सन्निविष्ट करके या सन्निविष्ट करा के और ऐसा करके ऐसा कार्य करता है जिससे व्यक्तियों की मृत्यु या उसे क्षति होती है या संपत्ति का नाश या विनाश होता है या होने की संभावना है या समुदाय के जीवन के लिए आवश्यक आपूर्ति या सेवाओं को नुकसान पहुँचने की संभावना है या धारा 70 के अधीन विनिर्दिष्ट संवेदनशील सूचना और संरचना पर प्रतिकूल प्रभाव डालने की संभावना है। यानी कि कुल मिलाकर एक लाइन आपका ये हुआ कि जो सोशल मीडिया, बैठिए सर, सोशल मीडिया के माध्यम से साइबर टेररिज्म कर रहे हैं, लोगों को उकसा रहे हैं कि भारत सरकार के खिलाफ विद्रोह कर दो, ये भारत सरकार की एकता को तोड़ दो, तो ये सब अपराध वर्तमान समय में ये भी अपराध ज़्यादा हो रहे हैं। यानी कि आपका धार्मिक भावना भड़काइए, उलू उल जलूल सोशल मीडिया पर लिखिए, तमाम भारत के खिलाफ ही लिखिए, ये सब जो बातें हैं ये क्षम्य नहीं है। और आपका कह सकते हैं कि काफ़ी साइबर टेररिज्म के लिए दंड की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है और अधिकतम आपका कितना दंड हो सकेगा, लाइफ इम्प्रिजमेंट या आजीवन कारावास। सबसे अधिक दंड है इसमें, अंडरलाइन कर लीजिए, क्लास टू में दिया गया है। जो सेक्शन सिक्सटी सेवन है, यहाँ से भी खूब क्वेश्चन बनता है। अश्लील सामग्री का इलेक्ट्रॉनिक रूप में प्रकाशन के लिए दंड। राजकुंद्रा पर भी ये सेक्शन लगा है, इसको कल बताया जाएगा थोड़ा। तो प्राइवेसी का भाई आपका मैंने वीडियो शूट जो किया जा रहा है पुलिस इत्यादि द्वारा, अब इसमें भाई एविडेंस के लिए किया जा रहा है, लोक व्यवस्था के लिए किया जा रहा है, पुलिस कर सकती है, क्योंकि पुलिस को भी तो अधिकार है कि भाई हाँ तो उनकी एकांतता तो हनन हो ही रही है, मुकदमा करे भाई। ये तो नहीं, एक और सेक्शन है। हाँ, ये थोड़ा देखना पड़ेगा। इसके लिए आपका सेवेंटी टू में प्रावधान है, वो थोड़ा इसको देखना पड़ेगा आगे। उसमें ये है आपका आईपीसी में भी है, स्टैकिंग या पीछा करना। तो उसमें अगर आपका जैसे लोक व्यवस्था हो या अपराध को रोकने के लिए पीछा, अपराध का उजागर के लिए, या किसी कानून में है कि आप ऐसा कर सकते हैं भारत की सुरक्षा इत्यादि के लिए, तब वो वैध होगा। ये आपका एक बार सेवेंटी टू पड़ेगा, कल चलेगा, कल तो ख़त्म ही हो जाएगा। सेवेंटी टू में भी जो हमने एक गोपनीयता और एकांतता का पूरा संविधान से लेकर बनाया, वो शुद्ध रूप से सेवेंटी टू से कोरिलेट होता है। और वह धारा जो पिछली हमने बताई, उसमें तो केवल आपका अश्लीलता मतलब गुप्तांग को चित्रित करना, भेजना, लेकिन मुख्य रूप से आपका सेवेंटी टू अभी बचा है। इसको देख देख लेंगे हम और डिटेल में। हम्म, हो सकता है, तमाम कानून है आपका।